हेलो बच्चों, आज के क्लास में हम लोग आइडियल गैस इक्वेशन से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स पर रहेंगे। पिछले वीडियो में, पीछे के दो वीडियो में आइडियल गैस इक्वेशन किसे कहते हैं, पूरा डिटेल उसका आइडियल गैस इक्वेशन का हम लोग कर चुके हैं। तो आइडियल गैस इक्वेशन का जितना भी डिटेल किया गया था उनके बेसिस पर आज का जो वीडियो रहेगा वो आइडियल गैस इक्वेशन के सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स पर रहेगा। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। हम लोग का पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन ध्यान दीजिए क्या बोला जा रहा है, total number of moles of oxygen atom. तो ध्यान रखिएगा, total number of moles of oxygen atoms, oxygen atoms का टोटल नंबर ऑफ मोल्स निकालना है in 3 litre ozone gas. Ozone gas 3 litre लिया गया किस कंडीशन पर, तो एट 27 डिग्री सेल्सियस एंड 8.2 एटीएम। तो हम लोग इसको फिगर से समझें, एक कंटेनर ऐसे बना लेते हैं, बोला जाए कि इसी कंटेनर में हम लोग का ओजोन गैस लिया गया है, तो इस कंटेनर में O3 gas लिया गया और ओजोन गैस का वॉल्यूम या कंटेनर का वॉल्यूम, याद रखें गैस का अपना कोई वॉल्यूम नहीं होता है, जो वॉल्यूम कंटेनर का गैस उस पूरे वॉल्यूम को ऑक्यूपाई कर लेता है। तो वॉल्यूम कितना बोला गया क्वेश्चन में, 3 लीटर। ये ओजोन गैस किस टेम्परेचर पर लिया गया है, 27 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर। इसको केल्विन में कन्वर्ट कीजिए, 273 ऐड कर दीजिए, तो 27 में 273 ऐड कर देंगे, कितना केल्विन हो जाएगा हम लोग का, 300 केल्विन। और कितने प्रेशर पर लिया गया है, तो 8.21 एटीएम के प्रेशर पर। तो ये क्वेश्चन का डाटा हो गया। अब समझे, इस कंटेनर में ओजोन गैस है 300 केल्विन और 8.21 एटीएम के प्रेशर पर। हमें ओजोन गैस का मोल नहीं निकालना है, O3 का मोल नहीं निकालना है, ऑक्सीजन एटम का मोल निकालना है। कैसे निकालेंगे, तो आइडियल गैस इक्वेशन यूज करें, पीवी बराबर एनआरटी, तो एन बराबर क्या हो जाएगा हम लोग का, पीवी अपॉन आरटी। तो भाई ये ध्यान दें, प्रेशर ओजोन का, वॉल्यूम भी ओजोन का, टेम्परेचर भी ओजोन का, तो नंबर ऑफ मोल्स भी किसका निकल कर आएगा, ओजोन का। तो यहां से हम लोग ओजोन के मोल्स को निकालेंगे। हम लोग न्यूमेरिकल वैल्यू के साथ यूनिट भी पुट करेंगे, यूनिट साथ साथ पुट करते हुए चलिए। प्रेशर 8.21 एटीएम, वॉल्यूम हम लोग का कितना, तो 3 लीटर, वॉल्यूम हम लोग का 3 लीटर। अब नेक्स्ट आगे बताइए, खुद से आप लोग बताइए भाई, आर का वैल्यू, आर का तो तीन तीन वैल्यू हम लोग जानते हैं, लेकिन आर का कौन सा वैल्यू लें, जूल वाला, कैलोरी वाला या लीटर एटीएम वाला। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, प्रेशर एटीएम में, वॉल्यूम लीटर में, तो आर का कौन सा वैल्यू लेना चाहिए, तो लीटर एटीएम। तो आर का वैल्यू 0.0821 लीटर एटीएम पर मोल केल्विन, लीटर एटीएम पर मोल केल्विन इनटू टेम्परेचर। तो टेम्परेचर क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है, 300 केल्विन। अब इसको हम लोग सॉल्व करें तो सॉल्व कीजिए, ये एटीएम और एटीएम कैंसल आउट, लीटर और लीटर कैंसल आउट, केल्विन और केल्विन कैंसल आउट, मोल बच जाएगा। अब इसे हम लोग सॉल्व करें, 0.0821 और ये 8.21, इन दोनों को कैंसल आउट करेंगे तो न्यूमरेटर में कितना आ जाएगा, 100। फिर ये 100 और ये 300 कैंसल आउट कीजिए, कितना आ जाएगा हम लोग का 3, और 3 3 कैंसल आउट मतलब 1 बचेगा। तो हम लोग का ओजोन का नंबर ऑफ मोल्स, ये नंबर ऑफ मोल्स ओजोन का कितना आ रहा है, 1 मोल। तो मैं फिर से रिपीट करता हूं भाई, ये प्रेशर किसका था, ओजोन का, वॉल्यूम किसका, ओजोन का, टेम्परेचर किसका, ओजोन का, तो नंबर ऑफ मोल्स भी किसका निकल कर आएगा, ओजोन का। तो O3 का मोल्स पता चला है, O3 कितना मोल है, 1 मोल। हमें ऑक्सीजन एटम का मोल निकालना है, ऑक्सीजन एटम का मोल निकालना है। तो जरा ध्यान दीजिए, O3 इसके एक मॉलिक्यूल में ऑक्सीजन के 3 एटम हैं, तो 1 मॉलिक्यूल में ऑक्सीजन का 3 एटम, मतलब इसका 1 मोल लेंगे तो ऑक्सीजन के 3 मोल एटम होंगे। तो ऑक्सीजन एटम कितना मिलेगा हम लोग का, 3 मोल। यही हम लोग का क्या है, आंसर है, यही हम लोग का आंसर। कौन सा ऑप्शन मैच करेगा हम लोग का, ए ऑप्शन। अब हम लोग अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को समझिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या इंफॉर्मेशन दिया गया है।
चलते हैं दूसरे क्वेश्चन को हम लोग समझते हैं। बोला क्या जा रहा है, a sample of phosphorus, phosphorus का सैंपल लिया गया है और एबीसीडी ऑप्शन अगर देखें तो फास्फोरस का ही कुछ फॉर्मूला दिया गया है। तो फास्फोरस का सैंपल लिया गया, फॉर्मूला क्या है हमें नहीं पता है। हमें क्वेश्चन के डाटा का यूज करते हुए फास्फोरस का सैंपल का क्या निकालना है, फॉर्मूला निकालना है। क्वेश्चन को पढ़ते हैं। A sample of phosphorus that weighs 12.4 gram, तो फास्फोरस का जो सैंपल लिया गया है उसका वजन या मास कितना ग्राम है, 12.4 ग्राम। Exerts a pressure of 8 ATM, तो फास्फोरस का जो सैंपल लिया गया 12.4 ग्राम का, वो कितना प्रेशर लगा रहा है, 8 एटीएम का pressure. In a 0.821 litre closed vessel, तो जिस वेसल में लिया गया उस वेसल का वॉल्यूम कितना है, 0.821 लीटर एट 527 डिग्री सेल्सियस। तो जो भी डाटा है मैंने हाईलाइट कर दिया, डाटा पर ध्यान दीजिए। फास्फोरस का सैंपल कितना ग्राम लिया गया है, 12.5, 12.4 ग्राम लिया गया। कितना प्रेशर लगा रहा है, 8 एटीएम का। जिस वेसल में लिया गया उस वेसल का वॉल्यूम कितना, 0.821 लीटर। और किस टेम्परेचर पर लिया गया, 527 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर। निकालना क्या है, the molecular formula of the phosphorus vapour is, phosphorus vapour का मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होगा, P2 होगा, P4 होगा, P6 होगा, P8 होगा, हमें नहीं पता है। तो हम लोग मान लेते हैं कि फास्फोरस वेपर का मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या है, Px है। अगर x बराबर 2 तो फार्मूला हो जाएगा P2, x बराबर 4 तो फार्मूला हो जाएगा P4, x बराबर 6 तो फार्मूला हो जाएगा P6। तो हमें ये x निकालना है। अब क्वेश्चन के डाटा पर आते हैं। जो मास लिया गया है W वो कितना ग्राम है, 12.4 ग्राम। आ, कितने प्रेशर पर है, तो प्रेशर हम लोग का कितना दिया हुआ है, 8 एटीएम का प्रेशर। कंटेनर का वॉल्यूम कितना हम लोग का, तो 0.821 लीटर, ये कंटेनर का वॉल्यूम। और टेम्परेचर की बात करें तो टेम्परेचर कितना हम लोग का, 527 डिग्री सेल्सियस। तो टेम्परेचर 527 डिग्री सेल्सियस, इसको केल्विन में कन्वर्ट करना है तो डिग्री सेल्सियस में 273 हम लोग क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो ये केल्विन में इनको जोड़कर बताइए, 527 प्लस 273 कितना आ जाएगा हम लोग का, 800 केल्विन। तो हम ये x निकाल लें तो फास्फोरस वेपर का फॉर्मूला निकल जाएगा। क्वेश्चन के डाटा पर आप ध्यान दीजिए, क्वेश्चन इधर पढ़ने का कोई जरूरत नहीं। फास्फोरस का सैंपल कितना ग्राम, 12.4 ग्राम लिया गया है। प्रेशर कितना लगा रहा है, 8 एटीएम का। कंटेनर का वॉल्यूम, इस क्लोज्ड वेसल का वॉल्यूम कितना, 0.821 लीटर। ये वेपर किस टेम्परेचर पर लिया गया, 527 डिग्री सेल्सियस या केल्विन में 800 केल्विन। हमें फास्फोरस वेपर का फॉर्मूला निकालना है। अब आइए मॉलिक्यूलर वेट पर।
तो मॉलिक्यूलर वेट की हम लोग बात करें तो मॉलिक्यूलर वेट पी एक्स का, फास्फोरस का एटॉमिक वेट 31, तो एटॉमिक वेट 31 इंटू एक्स कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा 31x। तो नंबर ऑफ मोल्स निकाल लें हम लोग पहले ही, तो 12.4 gram divided by molecular weight 31x, तो इतना क्या आ गया हम लोग का मोल आ गया। मास ग्राम में दिया हुआ था, मॉलिक्यूलर वेट से डिवाइड कर दिए, 31x से डिवाइड कर दिए, क्या निकल कर आ गया हम लोग का मोल निकल कर आ गया। अब आइडियल गैस इक्वेशन हम लोग यूज करें। आइडियल गैस इक्वेशन क्या होता है, PV equal to N R T, PV equal to N R T. चलिए सबसे पहले तो आप लोग पूरा पहले बोर्ड उतार लीजिए, पूरा उतार लीजिए क्वेश्चन से लेकर सॉल्यूशन तक, उसके बाद हम लोग आगे प्रोसीड करते हैं। अब हम लोग डाटा को पुट करते हैं, डाटा को पुट करते हैं। प्रेशर हम लोग का कितना दिया हुआ है, 8 एटीएम, यूनिट के साथ रखना है, प्रेशर 8 एटीएम। वॉल्यूम कितना हम लोग का दिया हुआ है, 0.821 लीटर, वॉल्यूम हम लोग का 0.821 लीटर। चलिए equal to number of moles हम लोग का कितना है, तो 12.4 upon equal to number of moles हम लोग का 12.4 डिवाइडेड बाई 31x, इतना मोल है, ये मोल हो गया, इनटू आर टी। अब यहां पर ध्यान दें भाई, प्रेशर एटीएम में वॉल्यूम लीटर में, तो प्रेशर एटीएम वॉल्यूम लीटर में, तो आर का भी वैल्यू किसमें लेंगे हम लोग, लीटर एटीएम में लेंगे। तो आर का वैल्यू लीटर एटीएम में 0.0821, ये लीटर एटीएम पर मोल केल्विन पर मोल केल्विन। और टेम्परेचर की बात करें तो टेम्परेचर हम लोग का कितना दिया हुआ है, 800 केल्विन, ये टेम्परेचर 800 केल्विन। अब इसको सोल्व किया जाए भाई, ये एटीएम और ये एटीएम कैंसल आउट, ये लीटर और ये लीटर कैंसल आउट, ये केल्विन और ये केल्विन कैंसल आउट, और ये मोल और ये मोल कैंसल आउट, सारे यूनिट कैंसल आउट हो जा रहे हैं। एक्स को लेफ्ट में लेकर चले चलते हैं हम लोग, तो एक्स को लेफ्ट में लेकर चलें और सोल्व करें। 12.4 into point zero eight two one into eight hundred divided by 31। X को हम लोग लेफ्ट में लेकर चले गए, 8 को और 0.821 इन दोनों को राइट में लेकर आ जाएंगे तो कहां आ जाएगा, नीचे में। तो 8 इंटू पॉइंट एट टू वन। अब इसको सोल्व किया जाए आराम से, बिल्कुल हम लोग सोल्व कर सकते हैं। सोल्व करने के बाद x बराबर कितना आएगा, ये 4 आएगा। तो therefore molecular formula x equal to 4 आ गया, तो मोलिकुलर फार्मूला क्या हो जाएगा, P4। यही हम लोग का क्या है, आंसर है।
हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या डाटा दिया हुआ है, the volume of a gas at zero degree Celsius. तो जो भी क्वेश्चन का डाटा है मैं उसको हाईलाइट कर रहा हूं, एट जीरो डिग्री सेल्सियस। तो कोई भी गैस लिया गया जीरो डिग्री सेल्सियस पर, the volume of a gas at zero degree Celsius and 700 mm pressure, 700 mm pressure is 760 cc. तो तीन डाटा है, गैस का टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस, गैस का प्रेशर 700 mm और गैस कितने वॉल्यूम को ऑक्यूपाई कर रहा है 760 सीसी। हमें निकालना क्या है, the number of molecules present is. तो गैस के कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है वो हमें क्या करना है, निकालना है। आते हैं कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले तो एक कंटेनर दिखा दीजिए भाई, इसी कंटेनर में हम लोग का गैस लिया गया है। कौन सा गैस नहीं पता है, कोई भी गैस हो सकता है। इस कंटेनर में गैस लिया गया, गैस लिया गया किस टेम्परेचर पर, जीरो डिग्री सेल्सियस पर। तो गैस का टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस, केल्विन में बोले तो 273 केल्विन। गैस किस प्रेशर पर लिया गया है, तो 700 mm के प्रेशर पर लिया गया। गैस का प्रेशर 700 mm और गैस का वॉल्यूम कितना है, तो गैस का वॉल्यूम है हम लोग का 760 सीसी में दिया हुआ है। अब हमें नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालना है, तो जरा ध्यान दीजिए, आइडियल गैस इक्वेशन जब हम लोग यूज करेंगे पीवी बराबर एनआरटी, तो आर का जो वैल्यू हम लोग जो जानते हैं वैल्यू, एक वैल्यू होता है जूल में, मैंने आपको लोगों को बोला है आर का वैल्यू बिल्कुल कंठस्थ होना चाहिए, तो आर का वैल्यू मैं रिपीट करवा रहा हूं, आप लोग भी साथ-साथ रिपीट कीजिएगा अपने मन में, अपने जैसे जैसे मैं बोलूंगा वैसे वैसे वैल्यू को मन में रिपीट करना है। आर का एक वैल्यू 8.314 जूल पर मोल केल्विन, दूसरा वैल्यू are का 1.987 कैलोरी पर मोल केल्विन और तीसरा वैल्यू 0.0821 लीटर एटीएम पर मोल केल्विन। तो ये बताइए, यहाँ कहीं भी यूनिट में लीटर नहीं है, एटीएम नहीं है, जूल नहीं है, कैलोरी नहीं है, तो हमें करना क्या होगा, हमें प्रेशर का यूनिट बदलना होगा, वॉल्यूम का यूनिट बदलना होगा। तो आर का वैल्यू हम लोग लीटर एटीएम में जानते हैं, तो हमें वॉल्यूम सीसी से लीटर में बदलना होगा, चेंज करना होगा। प्रेशर एमएम से इसे एटीएम में बदलना होगा, तो कैसे बदलेंगे समझिएगा।
ये बताइए वन एटीएम बराबर कितना एमएम होता है? 760 एमएम। तो 760 एमएम इक्वल टू कितना? तो ये वन एटीएम के बराबर है। तो वन एम एम कितने के बराबर होगा? तो one divided by 760 ATM के बराबर हो जाएगा। तो 700 mm कितने के बराबर? तो 700 डिवाइडेड बाई 760। मतलब कॉन्सेप्ट क्या है, अगर प्रेशर एमएम में दिया हुआ है, मिलीमीटर में दिया हुआ है, उसे एटीएम में कन्वर्ट करना है तो हम लोग 760 से क्या कर देंगे? डिवाइड कर देंगे। तो आगे से ध्यान में रखिएगा, अगर गैस का प्रेशर मिलीमीटर ऑफ मरकरी में दिया हुआ है, उसे हम लोग चाहते हैं एटमॉस्फेयर में एटीएम में कन्वर्ट करना, तो मिलीमीटर ऑफ मरकरी में जो प्रेशर दिया हुआ है उसे 760 से डिवाइड कर देंगे। तो इसे हम लोग 760 से डिवाइड कर दे तो 700 डिवाइडेड बाई 760 एटीएम, ये प्रेशर हम लोग आ गया एटीएम में। अब चलते हैं हम लोग सीसी को लीटर में कन्वर्ट करते हैं। तो याद करें 1 millilitre equal to 1 centimetre cube equal to 1 CC. तो ये सीसी और मिलीलीटर दोनों बराबर होते हैं। तो ये जो सेंटीमीटर क्यूब है इसे हम लोग सीसी, इसे हम लोग क्या लिख सकते हैं? मिलीलीटर। अब मिलीलीटर को लीटर में कन्वर्ट करना है तो 1000 से डिवाइड कर देंगे, तो 760 डिवाइडेड बाई 1000 इतना क्या आ गया? लीटर। तो अब प्रेशर एटीएम में और वॉल्यूम किसमें कन्वर्ट हो गया? लीटर में कन्वर्ट हो गया। अब नंबर ऑफ मोल्स हम लोग निकाले तो एन बराबर क्या होता है हम लोग का? PV upon R T, PV upon R T. अब सिंपली डाटा को पुट करें, यूनिट को पुट करने की जरूरत नहीं, हम लोग कई क्वेश्चन कर चुके हैं। तो हम लोग डाटा को पुट करें, एन बराबर, तो भाई प्रेशर हम लोग का कितना है? 700 डिवाइडेड बाई 760, 760। वॉल्यूम भी पर चलें, 760 डिवाइडेड बाई 1000, डिवाइडेड बाई 1000। अब नेक्स्ट हम लोग आते हैं आर पर, ध्यान दीजिए प्रेशर हम लोगों ने एटीएम में रखा, वॉल्यूम हम लोगों ने लीटर में रखा। प्रेशर एटीएम वॉल्यूम लीटर में, तो आर का वैल्यू भी किसमें आएगा? लीटर एटीएम में। तो आर का वैल्यू लीटर एटीएम में 0.0821 लीटर एटीएम पर मोल केल्विन। और टेम्परेचर कितना दिया हम लोग का? 273 केल्विन। तो ध्यान दें, प्रेशर एटीएम वॉल्यूम लीटर में, आर का वैल्यू लीटर एटीएम में, तो लीटर एटीएम क्या हो जाएगा? Cancel out. यहाँ केल्विन और इसमें भी जो केल्विन था वो कैंसल आउट, क्या बचेगा? मोल बचेगा। तो यहाँ से हम लोग क्या कैलकुलेट कर लेंगे? मोल कैलकुलेट कर लेंगे। कैलकुलेट करते हैं, ये 760, 760 क्या हो जाएगा हम लोग का? Cancel out. इधर कैलकुलेट कर रहे हैं हम लोग, तो नंबर ऑफ मोल्स जो हम लोग का निकल कर आएगा, 700 को 1000 से डिवाइड कीजिए, कितना आएगा हम लोग का? Point seven, point seven divided by denominator में point zero eight two one into two seventy three, इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कीजिए, इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आएगा? 22.4, ये इतना मोल आ गया। अब हमें नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स निकालना है, तो कुछ फॉर्मूला याद कीजिए। नंबर ऑफ मोल्स बराबर number of particles divided by Avogadro number. तो नंबर ऑफ मोल को एवोगाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्या निकलेगा? नंबर ऑफ पार्टिकल्स या नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। तो हम लोग का नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितना होगा? तो therefore number of molecules capital N point seven divided by twenty two point four into Avogadro number six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, इतने मॉलिक्यूल्स होंगे। अब ये कैलकुलेट करने के बाद जो फाइनल आंसर आ रहा है वो फाइनल आंसर मैं बता रहा हूं, ये one point eight eight into ten to power twenty two molecules आएगा फाइनल आंसर। अब बताइए कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? A option. Next question को समझिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या डाटा दिया हुआ है? The density of camphor vapour, camphor Kapoor को बोला जा रहा है, तो कैम्फर वेपर कपूर के वेपर का density is found to be 3.84 gram per litre at 210 degree Celsius and 1 ATM pressure. तो कैम्फर वेपर का डेंसिटी कितना पाया गया? 3.84 ग्राम पर लीटर। किस टेम्परेचर पर? 210 डिग्री सेल्सियस पर। और किस प्रेशर पर? 1 एटीएम के प्रेशर पर। तो 1 एटीएम के प्रेशर और 210 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर कैम्फर वेपर का डेंसिटी 3.84 ग्राम पर लीटर पाया गया। निकालना क्या है? Correct formula of camphor. Camphor का correct formula A B C D में से कौन सा कैम्फर का करेक्ट फॉर्मूला होगा? तो हम लोग आते हैं कैसे बनाएंगे इस क्वेश्चन को। तो बोले कि इसी कंटेनर में कैम्फर वेपर हम लोग का था, तो कैम्फर का वेपर इसी कंटेनर में लिया गया है और उस वेपर का डेंसिटी हम लोग का कितना दिया, तो डेंसिटी हम लोग का पाया गया 3.84 ग्राम पर लीटर। किस टेम्परेचर पर? तो 210 डिग्री सेल्सियस पर। इसको केल्विन में कन्वर्ट कीजिए, तो डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट करना है, उसमें 273 क्या कर देंगे हम लोग, ऐड कर देंगे। तो 273 ऐड कर दीजिए, केल्विन में आंसर कितना आ जाएगा हम लोग का, तो 483 केल्विन। तो कैम्फर वेपर का डेंसिटी 483 केल्विन पर कितना पाया गया, 3.84 ग्राम पर लीटर।
और वेपर का प्रेशर कितना था, तो 1 एटीएम। हमें उसका फॉर्मूला निकालना है। तो देखिए क्या हम लोग करेंगे भाई, गैस का प्रेशर पता है, टेम्परेचर पता है, डेंसिटी पता है, आइडियल गैस इक्वेशन यूज कीजिए। एक फॉर्मूला था पीवी बराबर एनआरटी, दूसरा था पीवी बराबर एनकेटी और तीसरा था पीएम बराबर डीआरटी। तो डेंसिटी जहां यूज आ रहा है उसी फॉर्मूला का यूज करेंगे। तो पीएम बराबर डीआरटी, तो यहां से एम निकलेगा, एम बराबर क्या हो जाएगा हम लोग का डीआरटी डिवाइडेड बाई पी। देखिए फॉर्मूला पर पी को लेफ्ट में लेकर आ जाए तो क्या आ जाएगा, पीएम बराबर डीआरटी। तो इस फॉर्मूला का यूज कर कर हम लोग एम कैम्फर का मोलिकुलर वेट निकाल सकते हैं। तो मोलिकुलर वेट निकाला जाए कैम्फर का और डाटा को यूनिट के साथ पुट कीजिए तो ये एम बराबर जो आएगा, तो ध्यान में रखिए ये एम मोलिकुलर वेट नहीं निकलेगा, मोलर मास आएगा, कैम्फर का मोलर मास। तो डेंसिटी हम लोग का 3.84 ग्राम पर लीटर, ये डेंसिटी का डाटा हो गया। चलिए प्रेशर पर आ जाए हम लोग। प्रेशर हम लोग का डिनोमिनेटर में कितना, 1 एटीएम, यूनिट के साथ हम लोग रख रहे हैं प्रेशर 1 एटीएम। अब ये बताइए यहाँ डेंसिटी में देख रहे हैं लीटर, प्रेशर में देख रहे हैं एटीएम, तो भाई लीटर एटीएम आ गया। तो आर का वैल्यू भी किस में लेंगे, लीटर एटीएम में। तो आर का वैल्यू लीटर एटीएम में 0.0821 litre ATM, litre ATM पर mole kelvin, litre ATM पर मोल केल्विन। अब हम लोग चलते हैं टेम्परेचर पर। तो टेम्परेचर हम लोग का कितना, 483 केल्विन, टेम्परेचर हम लोग का 483 केल्विन। अब इसको सोल्व कीजिए। सबसे पहले यूनिट पर ध्यान दीजिए, ये लीटर, ये लीटर कैंसल आउट, ये एटीएम, ये एटीएम कैंसल आउट, ये केल्विन और ये केल्विन कैंसल आउट। ध्यान दीजिए क्या यूनिट बच गया, ग्राम पर मोल। तो ये मोलर मास का आंसर आएगा। अब इनको कैलकुलेट करें तो कैलकुलेट करने के बाद, कैलकुलेट करने के बाद जो फाइनल आंसर आएगा वो एम का फाइनल आंसर कैलकुलेट आप लोग कीजिए। कैलकुलेट करने के बाद जो फाइनल आंसर आएगा वो आएगा 152 ग्राम पर मोल, ग्राम पर मोल ये आ गया। तो ये मोलर मास आ गया हम लोग का। तो ये बताइए मोलिकुलर वेट कितना आएगा हम लोग का, तो मोलिकुलर वेट आ जाएगा 152। याद कीजिए मोलिकुलर वेट के आगे ग्राम लगा दें तो कितने मोल का मास, एक मोल का मास। तो ये 152 ग्राम पर मोल, पर मोल का मतलब कितने मोल का मास है, 1 मोल का मास है। तो मोलर मास में से ग्राम पर मोल हटा देंगे तो क्या मिल जाएगा, मोलिकुलर वेट मिल जाएगा। तो यहां से ग्राम पर मोल हटा दे तो मोलिकुलर वेट, या रिवर्स में चलिए, ये मोलिकुलर वेट है, अगर मोलिकुलर वेट के आगे ग्राम लगाते हैं तो कितने मोल का मास मिलता है, एक मोल का मास। तो यहां पर अगर हम लोग ग्राम लगा देंगे तो 1 मोल का मास वो मोलर मास आ जाएगा। तो हमेशा ध्यान में रखिए मोलर मास जब भी क्वेश्चन में हम लोग निकालते हैं वहां से ग्राम पर मोल यूनिट को हटा दे तो हमें उस सब्सटेंस का क्या मिल जाएगा, मोलिकुलर वेट मिल जाएगा। तो कैम्फर का मोलिकुलर वेट निकला 152। अब ए बी सी डी चार ऑप्शन दिया हुआ है तो हम लोग आंसर कैसे देंगे? प्रत्येक ऑप्शन का ए का मोलिकुलर वेट निकालेंगे, बी में मोलिकुलर वेट निकालेंगे, सी और डी सब जगह मोलिकुलर वेट निकालेंगे। जिस ऑप्शन में मोलिकुलर वेट 152 आएगा वही हम लोग का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो अब मोलिकुलर वेट आप लोग सबका निकालिएगा। 152 मोलिकुलर वेट किसका आएगा, C ten H sixteen O का। इस कंपाउंड का मोलिकुलर वेट 152 आएगा। तो therefore formula of camphor vapour is C ten H sixteen O. कौन सा option, B option. Next question को समझिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, 11.2 लीटर ऑफ ए गैस। तो किसी भी गैस का वॉल्यूम दिया 11.2 litre of a gas at NTP. तो अब ध्यान दीजिए, गैस का वॉल्यूम एनटीपी पर दिया हुआ है। 11.2 litre of a gas at NTP weighs 14 gram. तो किसी भी गैस का वॉल्यूम एनटीपी पर 11.2 लीटर है और उसका मास कितना ग्राम का है, तो 14 ग्राम का। Molecular weight of gas is, gas का मोलिकुलर वेट हमें निकालना है, तो कैसे हम लोग निकालेंगे? तो क्वेश्चन में जो डाटा दे रहा है वो किस कंडीशन पर दे रहा है, एनटीपी पर दे रहा है। एनटीपी पर गैस का वॉल्यूम 11.2 लीटर दे दिया है और इस 11.2 लीटर का जो मास है वो कितना ग्राम है, तो 14 ग्राम है। सबसे पहले हम लोग इस डाटा का यूज करें। अगर किसी भी गैस का वॉल्यूम एनटीपी पर दिया हुआ है, नंबर ऑफ मोल्स निकालना है, तो नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालते हैं, वॉल्यूम को 22.4 से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, तो गैस का मोल निकल जाएगा। 11.2 वॉल्यूम लीटर में रखें और 22.4 से हम लोगों ने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, तो ये गैस का कितना मोल आएगा, 1/2 मोल आएगा। अब नंबर ऑफ मोल्स निकालने का दूसरा फॉर्मूला, गैस का मास ग्राम में पता है, मोलिकुलर वेट से डिवाइड कर देंगे, तो ये 14 इसको मोलिकुलर वेट से क्या कर दें हम लोग, डिवाइड कर दें, इक्वल टू कितना आ जाएगा हम लोग का, तो half mole, mole mole cancel out. अब यहां से गैस का मोलिकुलर वेट हम लोग का निकल कर आ जाएगा। गैस का मोलिकुलर वेट कितना, तो 28 के बराबर।
बच्चों अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को समझे क्या दिया हुआ है और क्या निकालना है। The weight of one mole of a gas, हमें किसी भी गैस के एक मोल का वेट निकालना है। The weight of one mole of a gas of density 0.1784 gram per litre at NTP. तो कोई गैस है जिसका डेंसिटी दिया हुआ है 0.1784 ग्राम पर लीटर, एनटीपी पर गैस का डेंसिटी दिया हुआ है, एक मोल का वेट कितना होगा, हमें क्या करना है, निकालना है। देखिए ध्यान दीजिए, डाटा तो बिल्कुल क्लियर हो गया भाई, किसी गैस का एनटीपी पर डेंसिटी दिया हुआ है, वन मोल का वेट कितना होगा, हमें क्या करना है, निकालना है। तो इस क्वेश्चन को हम लोग दो तरीके से करेंगे। एक तो हम लोग फॉर्मूला यूज करेंगे पीएम बराबर डीआरटी का, भाई डेंसिटी का डाटा दे दिया है तो पीएम बराबर डीआरटी के डाटा का यूज कर कर वहां से वेट निकालेंगे। दूसरा मेथड जो हम लोग करेंगे प्योर कॉन्सेप्ट से करेंगे, जिसमें कोई फॉर्मूला यूज में नहीं आएगा, लेकिन दूसरे मेथड को समझने के लिए हमें थोड़ा कॉन्सेंट्रेट करना पड़ेगा। कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा, कॉन्सेप्ट पकड़ लीजिएगा, क्वेश्चन एक लाइन में बनेगा। तो हम लोग पहले आते हैं जो समझने में आसान है, तो फर्स्ट मेथड से हम लोग इस क्वेश्चन को कर रहे हैं। फर्स्ट मेथड से डेंसिटी का डाटा दिया हुआ है 0.1784 ग्राम पर लीटर, ये डेंसिटी का डाटा दिया हुआ है। एनटीपी पर बोल रहा है तो एनटीपी पर temperature 0 degree Celsius 273 kelvin, pressure कितना हम लोग का 1 एटीएम, प्रेशर हम लोग का 1 एटीएम। तो पीएम बराबर डीआरटी का यूज कर कर हम लोग यहाँ से एम निकाल लेंगे। एम बराबर क्या आ जाएगा हम लोग का डीआरटी डिवाइडेड बाई पी, यहाँ से एम निकलेगा मोलर मास। तो हम लोग डाटा को पुट करें तो एम बराबर डाटा को पुट कीजिए, डेंसिटी का डाटा रखिए 0.1784, ध्यान में रखिए ग्राम पर लीटर में है तो ग्राम पर लीटर में, और प्रेशर डिनोमिनेटर में किसमें, तो एटीएम में है, तो डिनोमिनेटर में प्रेशर हम लोग का कितना आ गया 1 एटीएम इनटू are का वैल्यू पर ध्यान दीजिए, ये है ग्राम पर लीटर में, प्रेशर है एटीएम में, तो आर का डाटा भी किसमें रखेंगे, लीटर एटीएम में। लीटर एटीएम में कितना, तो 0.0821 इनटू टेम्परेचर कितना 273 केल्विन। सारे यूनिट कैंसिल आउट हो जाएंगे, एम मोलर मास निकल कर आएगा। देखिए यहाँ पर ग्राम है तो मोलर मास आएगा ग्राम पर मोल में, ग्राम पर मोल में।
अभी हम लोग कैलकुलेट करें तो कैलकुलेट करने पर m जो निकलेगा, m कितना आ जाएगा हम लोग का 4 ग्राम पर मोल। तो यह आ गया मोलर मास। मोलर मास का मतलब कितने मोल का मास, एक मोल का मास, एक मोल का मास 4 ग्राम, 4 ग्राम पर मोल। तो एक मोल का मास कितना ग्राम, 4 ग्राम। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, सी ऑप्शन। अब इसी फॉर्म क्वेश्चन को हम लोग दूसरे तरीके से कर रहे हैं, दूसरे तरीके से कर रहे हैं, समझिएगा। कोई आइडियल गैस इक्वेशन यूज नहीं करेंगे भाई। डेंसिटी का डाटा दिया है एनटीपी पर। सबसे पहले बताइए एक मोल गैस का वॉल्यूम एनटीपी पर कितना होता है, 22.4 लीटर। तो volume of one mole, volume of one mole, एक मोल का जो वॉल्यूम होता है एनटीपी पर, volume of one mole at NTP पर वो कितना होता है हम लोग का 22.4 लीटर। ये डाटा लिख दिया। तो एक मोल गैस का वॉल्यूम एनटीपी पर कितना, 24, 22.4 लीटर। तो ये वॉल्यूम है, ध्यान रखिएगा कितने मोल का, एक मोल का, कौन से कंडीशन पर, एनटीपी के कंडीशन पर। अब डेंसिटी का डाटा दिया हुआ है, डेंसिटी का डाटा हम लोग का कितना दे रखा है, तो डेंसिटी हम लोग का दिया हुआ है 0.1784 ग्राम पर लीटर। अब डेंसिटी हम लोग कैसे निकालते हैं, चाहे सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैस हो, डेंसिटी कैसे, मास बाई वॉल्यूम। तो अब ये बताइए, अगर डिनोमिनेटर में वॉल्यूम 1 मोल का रखेंगे तो मास भी कितने मोल का मिलेगा, 1 मोल का ही मास मिलेगा। तो therefore mass of 1 mole, एक मोल गैस का मास कितना हो जाएगा, तो 0.1784 इंटू वॉल्यूम एक मोल का मल्टीप्लाई कीजिए 22.4 लीटर, लीटर लीटर कैंसल आउट। ये सोल्व करने के बाद आंसर कितना आ जाएगा हम लोग का, 4 ग्राम। ये जो अल्टरनेट मेथड से जो क्वेश्चन को किए हैं, बड़ा गौर से इसको समझिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन समझिए, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर इस क्वेश्चन के थ्रू यूनिट कन्वर्जन पर हम लोग अपना पकड़ बनाएंगे, जबकि जैसा कि मैंने पहले ही बताया था, अगर हम लोग को यूनिट पर बढ़िया से पकड़ नहीं हो तो कहाँ कहाँ प्रॉब्लम होगा। तो अगर हमें न्यूमेरिकल सोल्व करते समय यूनिट पर बढ़िया से पकड़ नहीं है, बढ़िया कमांड नहीं है, तो फिजिकल CHEMISTRY के क्वेश्चन और फिजिक्स के क्वेश्चन में हमें क्या होगा, परेशान करेगा। कई बार आंसर गलत हो जाएगा, सही बनाने के बावजूद में भी कई बार आंसर क्या होगा, गलत होगा। तो हमें आर का वैल्यू निकालना है, लेकिन डिफरेंट यूनिट्स में निकालना है। आर का वैल्यू हम लोग क्या-क्या जानते हैं, तो एक जानते हैं जूल पर मोल केल्विन में, दूसरा जानते हैं हम लोग कैलोरी पर मोल केल्विन, और तीसरा है तो लीटर एटीएम पर मोल केल्विन। लेकिन फर्स्ट में चलें तो हमें आर का वैल्यू पता करना अर्ग पर मोल केल्विन में। सेकंड में चलें तो आर का वैल्यू हमें निकालना है इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर मोल केल्विन। वैसे ही थर्ड की बात करें तो आर का वैल्यू हमें निकालना है metre cube bar per mole kelvin. Fourth की बात करें तो आर का वैल्यू हमें निकालना है millilitre torr per mole kelvin. और फिफ्थ में बात करें तो आर का वैल्यू निकालना है newton metre per mole kelvin. कैसे निकालेंगे समझिएगा, ये पांचों मैं बना दे रहा हूं, पहले ध्यान से देखिए, समझिए और उसके बाद खुद से इन क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना है। इन्हीं क्वेश्चन का नहीं, आज के वीडियो में जितने भी न्यूमेरिकल्स बताए गए हैं उन सारे न्यूमेरिकल्स का एक बार समझने के बाद खुद से प्रैक्टिस करना है। तो हम लोग पहले क्वेश्चन पर आते हैं, कैसे करेंगे, कैसे करेंगे समझिए। हमें अर्ग में निकालना है तो सबसे पहले बताइए वन जूल इक्वल टू कितना अर्ग होता है, तो टेन टू पावर सेवन अर्ग होता है। तो eight point three one four joule बराबर कितना हो जाएगा, तो eight point three one four into ten to power seven अर्ग। अब हम लोग आर का वैल्यू जूल में जानते हैं, R equal to eight point three one four joule per mole kelvin. अब इसी जूल को अर्ग में कन्वर्ट कर दीजिए तो अर्ग में कितना आ जाएगा, तो R equal to eight point three one four into ten to power seven erg per mole kelvin. तो ये हम लोग का आर का वैल्यू किसमें निकल कर आ गया, अर्ग पर मोल केल्विन में। चलिए इसको उतारिए, पूरा उतार लीजिए आप लोग बोर्ड पर से। अब हम लोग आते हैं सेकंड पर, आर का वैल्यू हमें इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकालना है। कैसे निकालेंगे, तो one electron volt, one electron volt equal to बताइए कितना होता है, one point six into ten to power minus nineteen joule. तो one electron volt equal to one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल। कैसे निकालेंगे, तो आर का वैल्यू जूल में कितना, तो आर बराबर eight point three one four joule per mole kelvin. ये हम लोग आर का वैल्यू जूल में लिख दिए। अब इसको रीअरेंज कीजिए, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, R equal to eight point three one four divided by one point six into ten के power minus nineteen multiplied by one point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन। ये जूल पर मोल केल्विन में आ गया। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, डिनोमिनेटर में भी 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, न्यूमरेटर में भी 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे और ये कैंसिल आउट होकर क्या बचेगा, 8.314 बचेगा। अभी हम लोग जस्ट लिखा गया है बोर्ड पर 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल, ये कितने इलेक्ट्रॉन को वोल्ट के बराबर, 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर। तो देयरफॉर are बराबर कितना हो जाएगा हम लोग का, 8.314 divided by 1.6 into ten to power minus nineteen, और ये पूरा का पूरा 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो ये क्या आ गया, इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर मोल केल्विन। तो ये आर का वैल्यू निकला किसमें आ गया हम लोग का, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ गया। हम लोग थर्ड पार्ट पर आते हैं। आर का वैल्यू हम लोग को मीटर क्यूब और बार में निकालना है, मीटर क्यूब और बार में। तो आर का वैल्यू हम लोग लीटर एटीएम में आ जाए 0.0821 लीटर एटीएम पर मोल केल्विन। अब हमें करना क्या है, इस लीटर को मीटर क्यूब में बदल देना है और इस एटीएम को बार में चेंज करना है। तो लीटर और एटीएम से लीटर को बदलेंगे मीटर क्यूब में और एटीएम को बदलेंगे बार में। तो हम लोग रिलेशनशिप पर आ जाएं। 1 मीटर क्यूब इक्वल टू याद करें कितना होता है, 1000 लीटर। तो देयरफॉर 1 लीटर इक्वल टू कितना हो जाएगा, 10 की पावर माइनस थ्री मीटर क्यूब। एक रिलेशनशिप हम लोग का आ गया लीटर को मीटर क्यूब में बदलने के लिए। अब एटीएम को बार में बदलने के लिए तो 1 एटीएम इक्वल टू याद करें 1.01325 बार होता है। ये दो रिलेशनशिप हम लोग क्या गए, ये लीटर और ये एटीएम। अब लीटर को मीटर क्यूब में और एटीएम को बार में कैसे बदलेंगे, तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, R equal to 0.0821 into 1 litre into 1 ATM, ऐसे भी लिख सकते हैं, अपॉन मोल केल्विन पर मोल केल्विन। भाई 1 लीटर 1 एटीएम मल्टीप्लाई करेंगे, 1 1 से मल्टीप्लाई करेंगे 1 ही आएगा। अब ये 1 लीटर को मीटर क्यूब में चेंज कीजिए, 1 एटीएम को बार में चेंज कीजिए। तो हम लोग अब इसको इधर लिखते हैं, R equal to 0.0821, 1 litre 10 की पावर माइनस थ्री मीटर क्यूब और 1 एटीएम बार में लिखिए 1.01325, ये आ गया मीटर क्यूब बार पर मोल केल्विन, पर मोल केल्विन। अगर तीन क्वेश्चन आप लोग समझ गए हैं तो कोशिश कीजिए चौथे और पांचवें को खुद से बनाने का। फोर्थ और फिफ्थ को खुद से बनाइए, देखिए आपसे बन पाता है या नहीं बन पाता है। नहीं बन पाएगा सॉल्यूशन देखिएगा।
अब हम लोग आते हैं फोर्थ पर। आर का वैल्यू हमें मिलीलीटर और टॉर में निकालना है, मिलीलीटर और टॉर में। तो ये आर का वैल्यू लीटर और एटीएम में दिया हुआ है। अब वन लीटर में कितना मिलीलीटर, तो याद होना चाहिए वन लीटर में थाउजेंड मिलीलीटर, और एक एटीएम में कितना टॉर, तो सेवन सिक्सटी टॉर। तो मैं यहां पर लिख देता हूं one litre equal to thousand millilitre और वन एटीएम इक्वल टू कितना, सेवन सिक्सटी टॉर। ये मैंने यहां पर लिख दिया। अब ये जो आर का वैल्यू है इसे हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, R equal to zero point zero eight two one into one litre into one ATM per mole kelvin, per mole kelvin ये हो गया। अब वन लीटर ये थाउजेंड एम एल के बराबर, one ATM seven sixty torr के बराबर, डाटा को पुट कीजिए तो R equal to zero point zero eight two one, one litre thousand millilitre, one ATM seven sixty torr, तो हम लोग का क्या हो गया, millilitre torr per mole kelvin, millilitre torr per mole kelvin. तो ये आर का आंसर आ गया किसमें हम लोग का, मिलीलीटर और टॉर में। अब हम लोग आते हैं लास्ट पार्ट पर। आर का वैल्यू हमें न्यूटन मीटर में निकालना है। देखिए कैसे निकालेंगे, न्यूटन और मीटर दोनों एसआई यूनिट होते हैं, तो आर का वैल्यू हमें न्यूटन मीटर में निकालना है। न्यूटन और मीटर दोनों एसआई यूनिट हैं। अब आर का वैल्यू याद कीजिए, एक था जूल में, एक था कैलोरी में, एक था लीटर एटीएम में। तो जूल, कैलोरी और लीटर एटीएम, बताइए कौन एसआई में हुआ, जूल वाला, कैलोरी वाला या लीटर एटीएम वाला? तो जूल एसआई यूनिट है, तो हम लोग जूल से स्टार्ट करेंगे। तो ये बताइए जूल किसका यूनिट होता है, एनर्जी का या वर्क का? इसी का यूनिट होता है, एनर्जी या वर्क का यूनिट जूल। और वर्क का फॉर्मूला कैसे लिखते हैं, तो फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। तो ये हम लोग का हो गया वर्क, वर्क का फॉर्मूला। अब वर्क का एसआई यूनिट होता है जूल, फोर्स का एसआई यूनिट होता है न्यूटन, और डिस्प्लेसमेंट का एसआई यूनिट क्या होता है, मीटर। मतलब जूल को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं न्यूटन मीटर भी। तो ये जूल किसके बराबर हम लोग का, तो न्यूटन मीटर। तो ये हमेशा ध्यान में रखें, जूल और न्यूटन मीटर दोनों बराबर होते हैं। तो one joule equal to one newton metre. अब आर का वैल्यू हमें जूल में पता है 8.314 जूल पर मोल केल्विन। अब जूल और न्यूटन मीटर दोनों बराबर, तो देयरफॉर are बराबर कितना हो जाएगा, तो 8.314 न्यूटन मीटर पर मोल केल्विन।
तो आज के क्लास में इतना ही। ये हम लोग का आइडियल गैस इक्वेशन का पूरा कंप्लीट डिटेल था। अब बच्चों हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं और नेक्स्ट क्लास में हम लोग कुछ नए टॉपिक के बारे में स्टडी करेंगे। कौन-कौन से टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो हम लोग वेपर डेंसिटी और स्पेसिफिक ग्रेविटी ये सब क्या होता है, या इन जनरल बोले डेंसिटी को हम लोग डिटेल से समझेंगे। डेंसिटी किसे कहते हैं और डेंसिटी कितने टाइप्स के पाए जाते हैं। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।